भोपाल की पहचान उसकी हरियाली और प्राकृतिक सुंदरता ही है और जाने क्यों इसी पर सबकी नज़र लगी रहती है। अब सरकार अफसरों और मंत्रियों के बंगले बनाने के लिए बीच शहर में वो स्थान चुन रही है जिसे भोपाल के लंग्स या फेंफड़े कहा जाता है। इस जगह पर सरकारी बंगले बनाने में हजारों पेड़ काटे जाएंगे। हालांकि भोपाल की जागरूक जनता ने हरियाली उजाड़ने वाली पहल का विरोध करना शुरू कर दिया है। वैसे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव ने भी भरोसा दिलाया है कि पेड़ों को काटने वाली किसी भी योजना के बारे में बाद में सोचा जाएगा। देखिए क्या है ये योजना और क्यों हरियाली कुछ लोगों की नज़र में खटक रही है।
हरियाली को लगी किसकी नजर? विकास के नाम पर काटे जा रहे पेड़। भोपाल में दूसरा चिपको आंदोलन।
भोपाल में greenery लगातार कम हो रही है।
मंत्रियों और विधायकों के मकान बनाने के लिए शिवाजी नगर, तुलसी नगर को पर दूसरी बार आक्रमण हो रहा है।
पर्यावरण को लेकर के सरकार बहुत गंभीर है।
ये झील और ये हरियाली, यही तो असली पहचान है भोपाल की। लेकिन इसी पहचान को अब मानो नजर लग गई है। मध्य प्रदेश सरकार के एक फैसले ने इन पेड़ों की सांसें छीन सी ली हैं। विधायक और मंत्रियों के बंगलों के निर्माण के लिए राजधानी के सबसे हरे भरे इलाके शिवाजी नगर में हजारों की संख्या में पेड़ काटने की कवायद तेज है।
शिवाजी नगर और तुलसी नगर में जिन मकानों को तोड़ने की सरकार कवायद कर रही है, यहाँ पे शहर में सबसे ज़्यादा हरियाली है। ऐसे में अगर मंत्रियों के लिए तमाम विला और बंगले बनाए जाते हैं तो इसमें करीब उनतीस हज़ार पेड़ काटे जाएंगे।
खबर है कि शिवाजी नगर, तुलसी नगर इलाके के उनतीस हजार पेड़ों को काटा जाएगा। सरकार के इस फैसले के विरोध में कांग्रेस अपनी आवाज बुलंद कर रही है। पूर्व मंत्री विधायक पी सी शर्मा, पार्षद योगेंद्र सिंह गुड्डू चौहान धरने पर बैठे हैं।
ये सबसे बड़ा ग्रीन बेल्ट है भोपाल का। उनतीस हजार कहा जा रहा है, साठ हजार पेड़ काट के मंत्रियों के और विधायकों के बंगले बनाए जाएंगे।
करीब उनतीस हजार पेड़ों को काटकर भवन बनाए जाएंगे। एक सौ चालीस करोड़ एकड़ जमीन पर निर्माण होगा। कुल दो हजार दो सौ सड़सठ सरकारी बंगलों और मकानों को तोड़ने का प्लान है। इसके बाद मंत्रियों के लिए तीस बंगले, सोलह फ्लैट और दो सौ तीन विधायकों के फ्लैट के साथ तीन हजार चार सौ अस्सी सरकारी अफसरों के बंगले बनेंगे। सरकार का शिवाजी नगर, तुलसी नगर के सरकारी मकानों को तोड़कर दो हजार तीन सौ अठहत्तर करोड़ से रीडेवलपमेंट प्लान है। राजधानी भोपाल के बढ़ते तापमान के बीच उनतीस हजार पेड़ काटे जाने की खबरों ने सियासी तापमान बढ़ा दिया है। नेताओं के साथ आम लोग भी अब विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि इन पेड़ों को बचाने के लिए हम उत्तराखंड की तर्ज पर भोपाल में भी चिपको आंदोलन करेंगे।
सरकार के इस फैसले का विरोध होना भी लाजमी है। आखिर शहर की खूबसूरती और हरियाली का सवाल जो है, सवाल इसीलिए भी उठ रहे हैं क्योंकि आखिरकार सरकार एक तरफ प्रदेश भर में पौधारोपण करती है, वहीं दूसरी ओर शहर के बीचों बीच शिवाजी नगर और तुलसी नगर में सरकारी आवासों में लगे हजारों पेड़ों को भी काटने की कवायद करती है। पर्यावरणविद की माने तो उनका कहना है कि अगर पेड़ काटे जाते हैं तो भोपाल का ये जोन हीट जोन में तब्दील हो जाएगा।
मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये उनतीस हज़ार पेड़ जो कह रहे हैं, यदि वही ये काट दिए जाएंगे तो मैं पूरी गंभीरता से कह रहा हूं कि इस पूरे इलाके का, भोपाल शहर का और इस पूरे इलाके का जो टेम्परेचर है वो दो डिग्री से अधिक बढ़ जाएगा।
हालांकि प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव साफ कह चुके हैं कि किसी पेड़ की अकाल मृत्यु नहीं होने देंगे। ऐसी चर्चा है कि इन पेड़ों की कटाई के बाद इन्हें रीलोकेट किया जाएगा।
पहली बात तो ऐसा निर्माण करेंगे जिसमें कम से कम पेड़ कटे और कोई कारण से कटे तो कटने तो फिर भी नहीं देंगे, ट्रांसप्लांट कराएंगे अगर होगा तो।
अब आप ये भी देखिए कि विकास के नाम पर अब तक कितने पेड़ों की बलि ली गई है। बी आर टी एस corridor निर्माण के लिए दो हज़ार चार सौ पेड़ काटे गए। नर्मदा पेयजल स्टोरेज के लिए चार सौ पेड़ काटे गए। शौर्य स्मारक के निर्माण के लिए दो सौ पेड़ काटे गए। सिंगार चोली ब्रिज और सड़क चौड़ीकरण के लिए हजार पेड़ काटे गए। हबीबगंज रेलवे स्टेशन विकास के लिए करीब हजार पेड़ काटे गए। एयरपोर्ट रोड पर विकास के लिए करीब दो हजार पेड़ काटे गए। वहीं स्मार्ट सिटी डेवलपमेंट के लिए आठ हजार सात सौ पचास पेड़ काटे गए हैं। तब भी सरकार ने कहा था कि पेड़ों की शिफ्टिंग की जाएगी, लेकिन शिफ्टिंग वाले पेड़ों का अस्तित्व ही खत्म हो गया। भले ही सरकार आज ये दावा कर रही हो कि इस बार भी पेड़ों को शिफ्ट किया जाएगा, लेकिन एक्सपर्ट्स कहते हैं कि ये पेड़ जीवित नहीं बचेंगे। Bureau report, Vistaar news.
Madhya Pradesh के गठन के बाद भोपाल को राजधानी चुनने की बड़ी वजह यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता ही थी, जिसे इतने सालों में सहेज कर रखने की कोशिश होती रही। मगर भोपाल में पिछले कुछ सालों में लगातार योजना परियोजना के नाम पर बेदर्दी से पेड़ काटे गए हैं, जिस कारण शहर का औसत तापमान बढ़ गया और बारिश कम हो गई है। ऐसे में हजारों पेड़ का कटना भोपाल के लिए किसी सदमे से कम नहीं होगा।